हलो एवरिवन एंड वेल्कम यूट बैंकिंग आग्यो और बैंकिंग आग्यो में विलोग बात करेंगे आठ जन्वरी 2019 के सारे करेंट अफियर्स ओके यह वीडियो होगा हिंदी में और मैंने इंग्लिस में भी एक करेंट अफियर वीडियो अपलोड कर दिया है आप अगर दो दिखना चाहते हैं तो आप ओल भी देख सकते हैं और आज सुबह मैंने बैंकिंग अवेर्निस में एटियम्स और टाइपस ओप एटियम्स पे एक वीडियो अपलोड किया था तो आप उसको जरूर देखें मैं लिंक दिस्क्रिप्शन में सेयर कर दूंगा ओके सो मोव मैला सवाल है इंडिया विंस मेडेन के स्टमेड एट रिक टेस्ट सिरी इन्टेश्टरी और इए सि्टी से बहुला तैस्टरी में जीता है तुकर तो यह सिरीज दो एक से जीता है भारत और यह तीन एक से भी हो जाता बट जो लास्ट टेस्ट मेंच था जो Sydney Cricket Ground पे खेला जाह रहा था यह वो श्डव वे हो गया बारिष के कारण यह खेला ला जा सगा ओके तो अगर यह खेला जाता तो तीन एक से भारत यह सीरीज जित लिता और इस मैच में Sydney Cricket Ground में जो man of the match हुए वो हुए चेतेस्वर पुझारा और जो man of the series हुए है जो चार टेस्ट की series थी उस जो man of the series हुए है वो भी हैं चेतेस्वर पुझारा ही हागे बढ़ते हैं HRD Ministry constitute a task force to look into suicides of JNV student under whose chairmanship तो जो HRD Ministry है अंडर प्रकास जवडेकर जो मिनिस्टर है HRD मिनिस्टर है भारत के तो उन्होंने एक task force का घठन किया है अभी जो suicides हुए थे जो खुदकुसी हुआ था एक तो जवाहर नवदे विद्याले में वहाँ के लड़कों वहाँ के विद्यारतिकों ने suicide कर लिया था तो उसके लिए उसको investigate करने के लिए एक task force का घठन किया गया है और यह किया गया है under the chairmanship of Dr. Jitendra Nagpal अभी एक मनोचिकितसिक है who elected as leader of opposition in मध्यपर्देश legislative assembly मध्यपर्देश में चुना हुआ था 2018 में और 11 December 2018 को इसका result आया था एंड कमलनात वहां के CM बने है ओके 18 हुए CM है यह मध्यपर्देश के और गुपाल भारगो गुपाल भारगो चुने गह है leader of opposition in मध्यपर्देश legislative assembly याद रखिएगा मध्यपर्देश जो है वो यूनी कैमरल लेचलेचर है यानि केवल यहाँ पे legislative assembly ही है legislative council नहीं है और सचीन पाइलेट डेपुटी CM है राजस्थान के और भुपेश बगेल यह CM है 36 गड़ के विच स्टेट गवर्मेंट हैड हैज साइन अग्रिमेंट विट वासिंटन यूनिवर्सिटी तो कंड़क्ट जोईन्ट स्टडी और दिल्ली सरकार के मुख मंत्री है अरविंद केजरिवाल और LG है अनिल कुमार बैजल और दिल्ली और पुडुचेरी यह दो union territories है जिनका अपना लेसलेचर है और अपना CM है बागी किसी भी union territory के CM नहीं है उनके direct administrator ही होते है इनके यहां CM भी है और इनका एक अपना लेसलेचर है मतलब विधान सबा है और यह जो लेसलेचर यह जो MOU साइन हुआ है यह हुआ है Washington University और DPCC के बीच यानि दिल्ली Pollution Control Committee के बीच और यह study 18 महिने में पूरी कर ली जाएगी 18th month has been allotted or scheduled the bill which seeks to remove leprosy as a ground of divorce which got passed in लोकसभाईज तो एक bill एक commitment bill पास हुआ है लोकसभाई में जिसके तहत अब तलाक के लिए leprosy को ground नहीं बनाया जा सकेगा कुस्ट जो कुस्ट होता है एक यह skin disease है तो उसको अब तलाक के लिए ground बाना नहीं बनाया जाएगा ओके और यह जो बिल पास हुआ है यह है personal laws amendment bill 2018 okay personal laws amendment bill 2018 who won the best actor award in drama category at 76th golden globe award 2019 तो golden globe award यह हुआ है US में it is hosted by US hosted in US और इस पे मैं एक separate video लाऊंगा golden globe award पे तो सारा चीज़े इसमें हम लोग कवर करेंगे तो बेस्ट एक्टर इसमें best actor award मिला है रमी मलेक को रमी मलेक और फूर मोवी भोयमिया रैप सोडी भोयमिया रैप सोडी और बेस्ट एक्टरेस ग्लेन क्लोज बनी है ग्लेन क्लोज और यह बनी है दवाइफ मोवी के लिए दवाइफ ओके शॉफ्ट वेंचर कोरिया दर अर्ली स्टेज इन्वेस्टमेंट वेक्किल ऑफ जैपनीज इंटर्निट कॉंगलों कॉंगलोमेरेट सॉफ्ट वेंग ग्रूप रिनेम्ट इटसेल्फ है तो सॉफ्ट वेंचर कोरिया जोकी एक फुली ओन सबसीडी है क्या रख लिया है तो अब सॉफ्ट वेंचर कोरिया का नाम बदल के हो गया है सॉफ्ट वेंचर एस्या ओके और यह हुआ है दो जनुवरी दो हजार उन्नीस को इंसुरेंस रेगुलेरीती रेगुलेटरी और डेवलमेंट उथोरीटी ओफ इंडिया दाइध स्लैप्ट अपैनल्टी ओफ how much on United India Insurance Co. Corporation for violating norms regarding settlement of motor claims तो इरडाई ने अभी United India Insurance Community पे कितने रुपे का fine कितने रुपे का जुर्माना लगाया है तो यह है 5 लाख रुपे का 5 लाख रुपे का जुर्माना लगाया है इरडाई ने पात है इरडाई की तो इरडाई का हेड़कॉर्टर जो किया है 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 तराबाद में और इरडाई के चेर्मैन सुभास चंद्र कुंथिया सुभास चंद्र कुंथिया है इसके चेर आगे बात करते हैं मिनिस्टर देवी ने नी ओमा महसवर रौ रिसीपस अवर्ड फोर पुलावर्वरम प्रोजेक्ट in विच अस्तेट तो पुलावरम प्रोजेक्ट एक इरिगेशन प्रोजेक्ट है जो गोदावरेी रिपर में है गोदावरी ऑगय और यह है आन्ध्रा परदेर समय होगई तो सिंगापूर यूनिवर्सिटी ने Ease of Doing Business Ease of Doing Business Index चारी किया है जिसमें आंद्रापर्देश बना है नंबर वन स्टेट Ease of Doing Business में Who is appointed as new secretary of department of fertilizer in ministry of chemical and fertilizer तो जो नए secretary बने है सचीव बने है department of fertilizer in ministry of chemical and fertilizer वो बने है छविलेंदर रावल और यह इन्होंने succeed किसको किया है तो इन्होंने succeed किया है भारती एस सिहाग को भारती एक सिहाग और डिवी सदानन्द गौडा यह मंत्री हैं और यह मंत्री बने है अनंद कुमार के देट के बाद जो की पहले थे chemical and fertilizer के minister और इनकी देट होगी है यह बैंगलूरू से सांसत्य भारती जन्तापाटी के के भी सुब्रमनियम resigned from the post of independent director of which bank तो के भी सुब्रमनियम जो इनका पूरा नाम है कृष्णा मुर्ती सुब्रमनियम यह भारत के नए CE यानि chief economic advisor और यह और इन्होंने resignation दिया है from the independent director post से ठीक है और इनका resignation आया है appointment के बाद as CE है और यह independent director थे बंधन bank के बंधन bank बंधन bank की बाद करें तो इसके headquarters है कोलकता में और इसके जो head है वह है चंदर सेखर घोस और बंधन bank का tagline है आपका भला सब की भलाई ओके अगे बढ़ते हैं which country which court pronounced a ban on flash shutdowns making it mandatory for any organization political or otherwise to issue a notice for invoking of a band at least seven days in advance so किस court ने flash shutdown को माने कि जो बंध होता है आज नाउस के यह कल बंध कर दिये तो इस type के जो flash shutdowns होते हैं किसी भी organization के द्वारा या चाहे हो राजनीती हो या गयर राजनीतिक पार्टी हो तो यह flash shutdown पे ban कर दिया है और यह बोला कि अगर आप बंध करना चाहते हैं तो आपको साथ दिन पहले notice देना पड़ेगा you have to issue a notice seven days in advance और यह court है किरला हाई court यह है केरल के हाई court और इसने यह pronouncement दिया है केरला हाई court के चीफ जस्टिस है रिशी केस रॉय रिशी केस रॉय ठीक है union cabinet cleared how much quota for economically weaker upper class so union cabinet chaired by prime minister Narayan Ramody had cleared 10% quota for economically weaker upper class okay so जो general category में है उनको अब 10% का आरक्षन मिलेगा जो भी economically backward है और यह मिलेगा आरक्षन government services में and for in education और अभी अगर हम आरक्षन का देखें figure तो 15% दिया जाता है for scheduled caste और 7.5% दिया जाता है for scheduled tribe और 27% दिया जाता है reservation OVC में और यह किया कैसे जाएगा तो यह किया जाएगा article 15 और article 16 को amend करके यह जो 10% दिया जाएगा reservation generals को यह किया जाएगा article 15 और article 16 को amend करके 0% interest for loans up to rupees 3 lakhs for self-help groups under the mission सकती scheme in which state तो यह जो mission सकती scheme है यह Udisha की government के तवारा शुरू की गई थी यह scheme ओके तो यह Udisha और इसके तहट जो self-help groups है उसमें तीन लाख रुपए तक का loan जो मिलेगा वो interest free मिलेगा यानि 0% में मिलेगा और अगर हम self-help group की बात करते हैं तो लगबग 6 lakhs self-help groups हैं ओडिशा में और इस इस scheme से 70 lakh महिलाओं को फायदा होगा women's ओके इस विल बेनिफिट एट एन अराउंड 70 lakh women's इन ओडिशा ओडिशा के बात करते ही ओडिशा के CM है नवीन पतनायक और ओडिशा की गवब्मेंट ने एक फार्म फार्मर्स के लिए किस्किम लॉंज किया ऑगे जिसका नाम है कालिया तो फॉर्स रिल्वे स्टेशन पो ऐस्ट ट्राइकलर निशनल फ्लेग ऑन अ हन्रेड़ फीट टॉल पोल अन्डर रिल्वे ज उडर तो जो पहला रिल्वे स्टेशन बनाई ये बनाई सिकंदराबाद रिल्वे स्टेशन और बात आई है तो railway की तो हम लोग railway board के जो नए chairman बने है उनका नाम है विके यादो और railway minister है प्यूस गोयल और वहीं railway की M.O.S. यानि Minister of State है मनोज सिनहा और 30 December 2018 को प्रधान मंत्री जो की थे अंडबान निकोबार के यात्रा पे तो हाँ पे उन्होंनों पोर्ट बिलेयर में 1500 मीटर 1500 फिट टॉल एक फ्लैग फेराया था एक हाई पास्ट और वो 75th anniversary मा की गई थी जब सुवास चंद्रभोस ने 30 December 1943 को 30 December 1943 को उसी जगा ट्राइकलर फेर आया था ओके आगे बढ़ते हैं विच कंट्री रिसेंट्ली अप्रूब्ड एंटी मनी लॉन्डरिंग बिल फोर इस ऑफ डूइंग बिजनस तो यह कंट्री है जो एफटी एफ के दोवारा ब्लैक लिस्टेड थी और यह है इरान यह है इरान जो अब एंटी मनी लॉन्डरिंग को अप्रूब किया है ताकि उसके हाँ जो यह वो जो इज ऑब डूइंग बिजनस है उस पे उपर आ सके वो जो इंडेक्स है उसमें उपर आ सके बात है एफटी एफ की तो एफटी एफ की फुल फोर्म होती है फाइनेंसियल एक्सेंट टास्क फोर्स और इसका हेड़कॉर्टर है पैरिस में और इरान की राजधानी है तेहरान और इरान का करेंसी है रियाल और इरान के प्रेसिडेंट है हसन होशन रोहानी होशन रोहानी ए ए आई Airport Authority of India signed MOU with for boosting R&D in the field of communication तो Airport Authority इंडिया ने किसके साथ MOU sign किया है for boosting research and development in the field of communication यानि communication के छेत्र में तो ये Airport Authority of India ने MOU sign किया है समीर के साथ अब यहाँ पे समीर क्या है समीर की full form होती है S for society Society for A for applied M for microwave E for electronics again E for engineering and last R for research तो इसकी full form आप याद रखेंगे Society for applied microwave, electronics, engineering and research और इसके DG तो इसकी DG है सुलभा रानाडे सुलभा रानाडे और अगर Airport Authority की बात करते हैं तो Airport Authority of India के चेर्मेन है गुरू परशाद महापात्रा गुरू परशाद महापात्रा तो इसका अंसर है समीर अच्छा क्या आप मुझे बता सकते हैं कि नीती आयो की पहले CEO कौन थे पहली CEO नीती आयो की कमेंट करके बता है National Awards to how many आंगनवाडी workers for exceptional achievement under Integrated Child Development Scheme would be conferred on 7th of January in New Delhi तो National Award दिया जाने वाला है कितने आंगनवाडी वरकर को उनके exceptional achievement के लिए विशेश कारे के लिए under Integrated Child Development Scheme तो यह दिये जाने वाला है 97 आंगनवाडी वरकर्स को 97 आंगनवाडी वरकर्स को राष्ट्रिय पुरुषकार से सम्मानित किया जाएगा नई दिले में और यह Award इनको देंगी कौन तो यह देंगी MCWD यानि Minister of Child Women and Development और जो है मने का गांधी मने का गांधी ओके और इसमें इनको मिलेगा 50,000 रुपे का Cash Price जो National Award है 50,000 का Cash Price है और जो State Award होता है वो होता है 10,000 रुपे का और यह पहले 25,000 रुपे का था बढ़ा के 50,000 कर दिया है और जो Awards है इसको भी दुगना कर दिया गया है तीक है वो अन्विल्ड वैरियस वेलफेर स्कीम फोर दा मार्जिनलाइजड अन इकनोमिकली बैकवर्ड ब्रामिन थ्रू एपी ब्रामिन वेलपेर कॉर्परेशन तो किस स्टेट में ब्रामिन जो की एकनोमिकली पीछे है पिछडे हुए है और साइड लाइन है मार्जिनलाइजड है उनके लिए वेलफेर स्कीम की सुरुवात की गई है तो ये किया गया है आन्दरपरदेश गर्मेंट के द्वारा और वहाँ के सीम चंदरवावु नाइडू ने इसकी सुरुवात किया और ये किया जाएगा आन्दरपरदेश ब्रामिन वेलफेर कॉर्परेशन के थ्रू और इसके तहत तीस चार जनुवरी दोजार उनीस को तीस कार डिस्ट्रियूट किये गए है थर्टी कार्स आर डिस्ट्रियूटेड जो भी unemployed ब्रामिन वेले उनमें और इसमें distribution of ये जो corporation नहीं ये it will involve distribution of cars to unemployed ब्रामिन वेले उनको loans दिया जाएगा और फिर subsidies भी है इसमें तो ये सब इनको दिया जाएगा आगे बात करते हैं Union Minister Nityan Ghat Kari inaugurated how many road projects worth over रूपिज 5300 करोर in Jodhpur जोधपूर को Sun City भी कहा जाता है Sun City और जोधपूर राजस्थान में है और नितीन गटकरी ये Union Minister है Road and Transport and Sipping भी है तो नितीन गटकरी ने 6 road projects launch किये है इनोगरेट किये हैं तिरपन सो करोर के जोधपूर में जोधपूर राजस्थान में है और नितीन गटकरी नागपूर से लोकसभा MP है ये भी आप याद रखें के Which journalist is conferred with lifetime achievement award by मंत्राले एंड विधी मंडल वार्ताहर संग महाराष्ट्रा तो मंत्राले एंड विधी मंडल वार्ताहर संग महाराष्ट्रा जो कि महाराष्ट्रा कि जो legislative assembly and legislative council है उनको cover करता है उनके story को cover करता है पिछले 50 सालों से तो उसने तो इसने दीनु रंदीव को lifetime achievement award दिया है lifetime achievement award से नवाज आ है और स्मिता प्रकास स्मिता प्रकास जर्नलिस्ट है ANI की जिनोंने अभी इंटर्व्यू लिया था नरेंद्र मोदी का एक जन्वरी 2019 को ISS यानि International Space Station जो कि launch हुआ था 1998 में और यह launch किया गया था रसिया और US के द्वारा jointly यह operation था है तो ISS could be growing beans in तो ISS ने announce किया है कि वो beans को grow कर लेंगे International Space Station में 2021 तक जो प्रोजेक्ट है वो 2021 तक हो जाएगा और 2022 में भारत का most ambitious गगन यान प्रोजेक्ट लाँच होने वाला है गगन यान जो मिशन है वो 2022 में launch होगा ओके वीच डेट इस दो ओफिसियल टारगेट फॉर हाउस और एलेक्ट्रिफिकेशन इन इंडिया तो यह जो डेट है यह है मार्च 2019 यानि मार्च 2019 तक 31 मार्च 2019 तक यह जो हाउस ओड एलेक्ट्रिफिकेशन है यह पूरा हो जाएगा 31 मार्च 2019 तक यह उनिवर्सल हाउस ओड एलेक्ट्रिफिकेशन पूरा हो जाएगा और यह होगा किसके अंदर तो यह होगा सौभागे स्किम के अंदर सौभागे स्किम के अंदर और हमारे पावर मिनिस्टर है आरके सिम तो यह राज का करेंट अफेस वीडियो आई होप आपको पसंद आया होगा वीडियो को लाइक करे, वीडियो को सेर करे और सब्सक्राइब करे मिलते हैं नेक्स वीडियो में Have a nice day